अब हम देखेंगे preparation of soap in laboratory, lab में या फिर घर पे और एट होम। घर पे हम कैसे soap बना सकते हैं। हमें क्या तीन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। एक तो वेजिटेबल ऑयल है। अभी वेजिटेबल ऑयल कौन सा हो सकता है? सोयाबीन ऑयल हो सकता है, कॉटन सीड ऑयल हो सकता है, लिनसीड ऑयल हो सकता है, या फिर कैस्टर ऑयल हो सकता है, ठीक है। उसके बाद फिर एक सोडियम हाइड्रोक्साइड यानी कि कास्टिक सोडा या फिर पोटेशियम हाइड्रोक्साइड की जरूरत होगी और कॉमन सॉल्ट। करेंगे क्या हम, थोड़ा सा हम क्या करेंगे, वेजिटेबल ऑयल लेंगे अबाउट बीस एम एल। बीस एम एल हमने कहते हैं बीकर में क्या ले लिया, वेजिटेबल ऑयल लिया। उसके अंदर थर्टी एम एल के about twenty percent N A O H, यानी कि इसकी कंसनट्रेशन दे रखी है, twenty percent N A O H हमने क्या डाल दिया इसके अंदर, सॉल्यूशन डाल दिया, एन ए ओ एच का सॉल्यूशन ट्वेंटी परसेंट, ये कंसनट्रेशन है इसकी, ठीक है। अब हमने क्या किया, हीट किया इस मिक्सचर को और स्टिर करते रहे with stirring till a paste of soap is formed. तब तक स्टिर करेंगे जब तक एक पेस्ट तैयार नहीं होता, विस्कस सा गाढ़ा गाढ़ा सा पेस्ट, ठीक है। जब पेस्ट तैयार हो जाए तो उसमें पाँच से दस ग्राम क्या कॉमन सॉल्ट डाल, डाल दो। कॉमन सॉल्ट डालेंगे इसलिए जिससे कि soap और ग्लिसरॉल अलग अलग हो जाए। soap प्रेसिपिटेट हो जाएगा, ग्लिसरॉल ऊपर आ जाएगा, ग्लिसरॉल लिक्विड ऊपर रहेगा, soap सॉलिड के फॉर्म में नीचे हो जाएगा। Stir the mixture well and allow to cool. हिला देंगे उसे एक बार, ये कॉमन सॉल्ट डालने के बाद स्टिर करने के बाद उसे छोड़ देंगे। जब उसे रखा रहने देंगे तो क्या होगा, ऊपर ग्लिसरॉल आ जाएगा, नीचे सॉल्ट आ जाएगा, वो आ जाएगा, soap आ जाएगा। उसे थोड़ा सा टिल्ट करेंगे, ग्लिसरॉल अलग निकल जाएगा, soap उसी के अंदर आ जाएगा। फिर उसे सूखने के लिए डाल देंगे और फिर उसे पीसेज में कट कर लेंगे। यहाँ क्वेश्चन बनता है why common salt is added in soap making. अब देखो <clears throat> यहाँ ऐड किया कॉमन सॉल्ट, soap तो यहीं बन गया था, लेकिन यहाँ ऐड किया कॉमन सॉल्ट, क्यों? क्योंकि ग्लिसरॉल और soap को सेपरेट करने के लिए। Common salt is added to precipitate out, ये वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बोल लिखना पड़ेगा, to precipitate out soap from aqueous solution, ठीक है। जितना भी soap है उसे एक्वस सॉल्यूशन में से सेपरेट करने के लिए, ठीक है, क्या यूज करेंगे हम, सॉल्ट को यूज करते हैं, ठीक है।